बिधान सवच चुनाफ से पहले उत्तर प्रदेश के भीवाजन को लेकर सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहे मैसेस को पंचायती राजमंतरी भूपेंदर सिंग्चौधरी ने सिर्फ अफ़वा बताया है दरसल इन दिनों सोशल मीडिया पर एक मैसेस वाइरल हो रहा है जिसमें 2022 में होने वाले बिधान सवच चुनाफ से पहले उत्तर प्रदेश को अलग अलग भागा में बार्टली की बात कही जा रही है मुरादाबाद में इस पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए पंचायती राजमंत्री ने कहा कि यूपी के भीवाजन की कार योजना सरकार के पास विचारा धीन है ऐसा उनकी जानकारी में नहीं है उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया पर काफी सारी अख़वाए भी चलती रहती है ये वाइरल पोस्ट भामक है सोशल मीडिया के माद्यम से जो विचे चल लेया है उसकी चर्चा आप लोगोंने की है मेरे संग्यान में अभी तक उत्तरपरदेश के विभाजन की कोई कारे जजना या इस तरह का बिशे कोई सरकार के बीचारादीन है इस तरह की जानकारी मेरे संग्यान में नहीं है और सोसल मीडिया पे बहुत बिसे चलते हैं उनमें सत्ताई सच्चाई क्या है उसका ख़वर का जो पेवाना है सच्चाई का उसका क्या है उसकी जानकारी सब लोग को है और मुझे ऐसा लगता कि इस तरह की ख़वरें परचार ब्रामक है अभी इस तरह की कोई चर्चा सरकार के इस तरह नहीं